नमस्कार दोस्तों, आज का वीडियो lic agent के लिए है। lic agent का अगर agency Terminate हो जाता है तो उसमें क्या करना चाहिए, इस पर बात करेंगे। आ, बात करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर पहले से सब्सक्राइब कर चुके हैं तो उसके लिए थैंक यू सो मच. देखिए, agency अगर Terminate हो जाती है तो उसके कुछ कंडीशन होते हैं। चूँकि जब आप lic की agency लेते हैं तो आपको एक टारगेट दिया जाता है। अगर आप टारगेट पूरा कर लेते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। जैसे साल का बारह पॉलिसी हो गया या साल भर में एक, एक लाख का प्रीमियम जो भी आप पूरा कर लें तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। किसी कारण से आप टारगेट पूरा नहीं कर पाते हैं तो lic agency आपकी Terminate होती है। या दूसरा आपकी आपकी पॉलिसी जो आपने किया है उस पर क्लेम बहुत आ गए तो उस, उसका मतलब lic ये समझती है कि हो सकता है आप मार्केट में मिसगाइड कर रहे हो, कोई इंक्वायरी आपके ऊपर चल रही है, कोई केस चल रहा है, तो उस केस में अगर Terminate होते हैं तो उस कंडीशन में थोड़ी दिक्कत आती है कि वो जो है termination आपका दोबारा वापस नहीं लिया जाता है, Activate नहीं हो पाती है। लेकिन अगर आप टारगेट पूरा नहीं कर पाए हैं तो आपका agency बिल्कुल Activate कर दी जाती है, उसमें दिक्कत नहीं आता है। लेकिन अगर कोई केस आपके ऊपर हो गया और उसके कारण से termination आया, कोई क्लेम वगैरह का केस हो गया और तब जो है आपकी agency Activate नहीं होगी, ध्यान रखिएगा। यानी कोई गलत काम करके आप agency Terminate करवाते हैं अपनी तो उसमें आपका केस वापस नहीं लिया जाएगा और आपका agency कभी Activate नहीं किया जाएगा। और टारगेट अगर पूरा नहीं कर पाए हैं, agency Terminate हो गई है तो बिल्कुल Activate होगा। इसके कंडीशन क्या होते हैं, आप अपने डीओ के पास जाइए और जब भी agency Terminate होती है, ध्यान रखिएगा कि अगर एक साल, दो साल, तीन साल आपने काम किया, इसी में agency Terminate हुई तो इसके लिए बहुत ज़्यादा वेट नहीं करना। इस साल Terminate हुई है, आप अगले साल ही चले जाइए, मतलब कि बहुत लेट मत करिए। और मैक्सिमम चौबीस महीने का टाइम देते हैं, लेकिन चौबीस महीने वेट क्यों करना, आप agency Terminate हुई है चले जाइए। एक एप्लीकेशन लिखना होगा, अपने डीओ से बोलिए कि भाई किसी कारण से बहुत सारे रीजन होते हैं, जैसे तबीयत ख़राब हो गई या घर में कोई इशू हो गया, पर्सनल कुछ भी रीजन आप उसमें लिख दीजिएगा एप्लीकेशन में, जो थोड़ा ठीक लगना चाहिए, वैलिड लगना चाहिए कि घर में कुछ इशू हो गया जिसकी वजह से आप काम नहीं कर पाए या कुछ और भी हेल्थ इशू हो गया नहीं कर पाए, उसको दिखा करके उसके बाद एप्लीकेशन में ये ज़रूर डाल दीजिए कि इस बार मैं जितना भी टारगेट है उसका डबल काम करूंगा और कोशिश करूंगा इससे भी ज़्यादा करूं। तो इससे क्या होता है, आपके जो ब्रांच मैनेजर वो खुश हो जाते हैं और आपकी टार आपकी agency को Activate भी करते हैं। और उनका होप ये होता है कि भाई आप एजेंट उनका जो है अधिक से अधिक काम करे। चूँकि lic कभी नहीं चाहती कि उसके एजेंट जो है काम करना बंद कर दे, चूँकि lic के जो एजेंट हैं वही रिन्यूअल कमीशन या वही जनरेट करते हैं, मतलब प्रीमियम वही लाते हैं, तो lic की जो रेवेन्यू है वो lic agent से ही जनरेट होती है। अगर एजेंट काम करना बंद कर देगा तो कमी प्रीमियम कौन लाएगा, फिर lic चलेगा कैसे? तो lic कभी भी नहीं चाहती है कि उसके एजेंट काम करना बंद करें। तो बिल्कुल डिमोटिवेट मत होइए, घबराना नहीं है, agency आपकी Activate हो जाती है। हाँ, एक दिक्कत आती है कि अगर आपकी agency Terminate हो गई और आप पाँच साल के पहले आपने जो है छोड़ दिया, फिर पाँच साल तक आपकी agency नहीं चली थी, तो उसका जो रिन्यूअल कमीशन है वो आपको नहीं मिलता है। तो कम से कम पाँच साल तक कंप्लीट कर लीजिएगा और पूरे अच्छे तरीके से अगर उसमें आपका पाँच साल तक कंप्लीट हो गया है तो फिर आपकी agency Terminate होगी भी तो कभी भी Activate करा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। प्लस उसमें जो भी पॉलिसियाँ पच्चीस तीस पॉलिसी चालीस पॉलिसी चल रही होंगी उसका रिन्यूअल कमीशन भी आपको मिलता रहेगा। बाकी और कोई खास कंडीशन नहीं है, आ, कुछ और भी हैं इसमें बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता है वीडियो, तो उसके लिए आपका जैसा क्वेश्चन आता है मैं उसी बेस पे वीडियो बना देता हूँ। अगर आपका कोई क्वेरी है इस agency को लेकर के या termination को लेकर और भी कुछ आपको लगता है, कमेंट करिएगा तो उस पर डिटेल में वीडियो फिर से बना दूंगा। आज के लिए फिलहाल इतना ही। इन्फॉर्मेशन कैसा लगा आ, कमेंट करके जरूर बताइएगा। आने वाले वीडियो में कुछ और जानकारी साथ आएंगे। Thank you so much.